तो दोस्तों यहाँ पर एनटीए की तरफ से जेएनयू में जेएनयू में नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए वैकेंसी आई है, है ना। तो काफ़ी सारी पोस्ट है, अलग-अलग पोस्ट है, लेकिन मैं मोस्टली तीन पोस्ट की बात करूंगा इस वीडियो में, सारी डिटेल्स आपको बताऊंगा। पहली जूनियर असिस्टेंट, ठीक है, एक स्टेनोग्राफर की पोस्ट है, दूसरी एमटीएस की पोस्ट। तो इन तीन पोस्ट के बारे में यहाँ पर डिस्कस करूँगा, पूरी डिटेल्स में आपको चीज़ें बताऊंगा। ओके, तो आप भी इस फॉर्म को ज़रूर भरना अगर आप स्टेनो की या फिर आ, किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। और एग्ज़ाम वगैरह कब होगा सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले वैकेंसी देख लेते हैं कितनी कितनी है। देखिए एक चीज़ और, यहाँ पर जो फॉर्म है बहुत जल्दी यानी ज़्यादा समय नहीं मिल रहा है, 20 तारीख से स्टार्ट हो चुके हैं और 10/3 यानी 10 मार्च तक आपके फॉर्म भरना जो है बंद हो जाएंगे। तो समय से पहले ही यानी जो एंड का समय है उससे पहले ही आप फॉर्म को अच्छे से भर देना, ठीक है, ध्यान से। बाकी जो फीस का है वो थोड़ा सा यार फीस ज़्यादा ही जो यहाँ पर रखी गई है, जिस तरीके से जो डीयू में फॉर्म आए थे नॉन टीचिंग के उसमें काफ़ी फ़ीस थी, यहाँ पर भी काफ़ी फ़ीस रखी गई है। ओके, तो फीस स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, ग्रुप सी के लिए ये आपकी फ़ीस रहेगी और ग्रुप ए की पोस्ट के लिए ऊपर की ये जो फ़ीस है वो रहेगी, ठीक है। यानी आप हज़ार रुपये जो है मान सकते हैं फ़ीस के लिए, और एस सी एस टी और वुमेन के लिए छः सौ रुपये हैं। बाकी आगे देखते हैं, आगे इसमें जो है वैकेंसी डिटेल, वैकेंसी मैं आपको बता देता हूँ। वैकेंसी जो है जूनियर असिस्टेंट की आपकी देखिए 106 तो जनरल में ही है, यानी टोटल जो है 106 है। हम्म, टोटल जो है 106 है। मल्टीटास्किंग में आपकी 79 है, उसके बाद स्टेनो की जो है वो 22 है। तो ये कुछ वैकेंसी हैं। ओके, तो ये वैकेंसी वगैरह के बारे में आपको पता ही होगा। अब आगे देखते हैं। हाँ, इसमें जो है क्वालिफिकेशन आपसे जूनियर असिस्टेंट में आ, मांगी जाएगी। जूनियर असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर के लिए आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए कोई सी भी, ठीक है। तो आपने ग्रेजुएशन किया हुआ होना चाहिए, और एमटीएस के लिए टेंथ पास यहाँ पर मांगा गया है। तो बस ये ये इसमें एजुके इसमें क्वालिफिकेशन में। बाकी जो सिलेबस की बात करते हैं, सबसे पहले सिलेबस में क्या क्या है आपको मैं दिखा देता हूँ सिलेबस में और किस तरीके से आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। सिलेबस सिलेबस की अगर बात करें तो यहाँ पर सिलेबस काफ़ी अच्छा है, मतलब ज़्यादा टफ नहीं है। ये आपका सिलेबस रहेगा।
तो ये है आपका देखिए सिलेबस है, इसमें आपकी जी जीएस पूछी जाएगी, रीजनिंग रहेगी, मैथ रहेगा, उसके बाद हिंदी या इंग्लिश में से एक सब्जेक्ट आपको चूज़ करना पड़ेगा, कंप्यूटर अवेयरनेस रहेगी, यानी कंप्यूटर के क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर लगभग लगभग सभी का वेटेज सेम है, ठीक है। तीस क्वेश्चन रहेंगे आपके जीएस के, पैंतीस क्वेश्चन रीजनिंग के, मैथ के क्वेश्चन रहेंगे यहाँ पर आपके थर्टी फाइव, और यहाँ पर आ, हिंदी और इंग्लिश में से आपके तीस क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो मैथ और रीजनिंग जिसका अच्छा है तो बहुत आगे इस मतलब इस जॉब को आसानी से ले सकता है। और मैथ बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल का नहीं पूछा जाएगा, है ना, नॉर्मल मैथ रहेगा। और रीजनिंग वगैरह भी आपकी नॉर्मल ही रहेगी, बहुत ज़्यादा टफ नहीं आएगी। लेकिन आपको अच्छे से तैयारी करनी है इन सभी सब्जेक्ट की, ठीक है। कंप्यूटर वगैरह अच्छे से पढ़ना है। और यहाँ पर एक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा, टोटल 150 क्वेश्चन 300 नंबर के यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे। ओके, तो ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। बाकी आप सिलेबस डिटेल्स में देख सकते हैं, जीएस में क्या क्या पूछा जाएगा, है ना, रीजनिंग में क्या पूछा जाएगा, मैथ में क्या है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी एडवांस का कोई भी चैप्टर यहाँ पर नहीं दिया हुआ है। नंबर सिस्टम सिंप्लीफिकेशन है, है ना, मतलब नॉर्मल चैप्टर है ये, बहुत ज़्यादा एडवांस यहाँ पर इसमें आप मेंसुरेशन, एक मेंसुरेशन है तो ये ज़्यादा टफ नहीं होता है। ओके, यानी ज़्यादा एडवांस के यहाँ पर टॉपिक नहीं है, आप अच्छे से तैयारी करके एग्ज़ाम निकाल सकते हो। बाकी हिंदी और इंग्लिश यानी जो भी सब्जेक्ट दिए हो नॉर्मल आपकी जो चीज़ें पूछी जाती है वही रहेंगी, कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं है। ओके, तो अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो, इस फॉर्म को भरना चाहते हो तो हमारे चैनल से जुड़े रहना है। बाकी स्किल टेस्ट वगैरह तो आप जानती हो स्किल टेस्ट में क्या होता है, है ना। स्किल टेस्ट में आपसे आ, आ, जो ये है आपका जूनियर असिस्टेंट का, इसमें टाइपिंग पूछी जाएगी। टाइपिंग इंग्लिश के लिए 35 वर्ड पर मिनट है, अगर आप हिंदी की करना चाहते हो तो 30 वर्ड पर मिनट है। ओके, ये चीज़ है। और शॉर्ट हैंड के स्टेनो में आप जानते हैं शॉर्ट हैंड 80 वर्ड पर मिनट की स्पीड में जो है शॉर्ट हैंड होगी। सेम एसएससी वाला प्रोसेस है, है ना, सेम एसएससी का प्रोसेस है शॉर्ट हैंड में। एमटीएस में क्या होगा, बाकी ये चीज़ें आप एक बार नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें एक बार देख लेना, बाकी मैंने बताई दी है। सैलरी की बात करें, सैलरी देखिए, सैलरी की बात करें तो जो एमटीएस है लेवल वन की पोस्ट है। लेवल वन में होता है आपका बेसिक नौ हज़ार उन्नीस हज़ार नौ सौ, ठीक है। फिर ये जो है लेवल टू की पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट की, जिसमें सॉरी लेवल वन में होता है आपका अट्ठारह हज़ार, बेसिक होता है अट्ठारह हज़ार, यहाँ पर उन्नीस हज़ार नौ सौ होता है, है ना, लेवल टू में। लेवल फोर में होता है आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये बेसिक। अब ये बेसिक होता है, इसमें बहुत सारे अलाउंसेस लगते हैं। तो लगभग सैलरी की बात करें तो लेवल वन की सैलरी आपकी तीस के आसपास जाएगी, तीस है ना, तीस और आ, मतलब बत्तीस तैंतीस के आसपास तक ग्रोस पे आपकी सैलरी बन जाएगी। वहीं पर पैंतीस के आसपास आप ये मान सकते हैं लेवल टू की, पैंतीस छत्तीस के आसपास। और आपका जो है लेवल फोर में लगभग चालीस से बयालीस हज़ार के आसपास तक सैलरी आराम से मिल जाएगी, चालीस से पैंतालीस तक आपकी सैलरी चली जाएगी। ओके, क्योंकि आजकल जो है डीए वगैरह भी काफ़ी जब तक अच्छे से मिलने लगेगा और ज़्यादा परसेंटेज हो जाएगी, अड़तीस परसेंट है अभी। तो ये सारी चीज़ें हैं। और एग्ज़ाम, हाँ एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम भाई अब का बहुत जल्दी हो जाएगा। अभी जो डीयू के पहले फॉर्म भरे गए थे वो थोड़ा सा कुछ प्रॉब्लम हुई होगी बीच में, एग्ज़ाम वगैरह नहीं हुआ, अब उसका एग्ज़ाम डेट वगैरह आ गई है। तो इसका भी जो एग्ज़ाम है आपका मई में होने के चांसेस है, मई में आपका एग्ज़ाम होने के चांस है। एनटीए बहुत जल्दी एग्ज़ाम करा देता है, ठीक है, दो तीन महीने के अंदर एग्ज़ाम हो जाता है। तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि मई में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो अगर आपको अच्छे से तैयारी करनी है तो इसी आ, मतलब समय को देखते हुए करना है। आगे कोई भी अगर डाउट हो इस आ, से रिलेटेड आप पूछ सकते हो, किसी भी पोस्ट से रिलेटेड या किस तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है वगैरह वगैरह, है ना। बाकी नंबर वगैरह मैंने प्रोवाइड करा ही रखे हैं, nine double five double seven six zero six eight five. WhatsApp करना है, कॉल नहीं करनी। कुछ भी अगर क्वेरी हो या और भी जो भी चीज़ मुझे मिलेगी इससे रिलेटेड, प्रीवियस ईयर कैसा क्वेश्चन पेपर होता है, है ना, किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, वो सारे मैं प्रोवाइड करा दूंगा। टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पर आपको चीज़ें मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.